हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए rajma aalu की recipe बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही क्विक recipe है। तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे इस मज़ेदार सी recipe को। तो सबसे पहले हमें rajma को अच्छे से भिगा देना है चार से पाँच घंटे के लिए। अगर गर्म पानी में आप भिगाते हैं तो जल्दी भीग जाता है, वरना चार से पाँच घंटे लगते हैं। Rajma को हमें बॉईल कर लेना है तो टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देना है नमक और पानी ऐड करके हमें इसे गल जाने तक पका लेना है। तो ये देखिए चार से पाँच सीटी में अच्छे से rajma गल चुका है। तो rajma हमारा अच्छे से बॉयल हो चुका है और हम rajma को अच्छे से हम भून लेना है। तो यहाँ पे एक पैन में थोड़ा सा ऑयल ले लिया और एक छोटी साइज़ की प्याज ले लिया, स्लाइसेस में कट करके इसे हल्का गोल्डन हो जाने तक हमें फ्राई कर लेना है। और अब इसमें ऐड कर देंगे rajma. तो हाई फ्लेम पे rajma को हमें अच्छे से भून लेना है, बहुत अच्छे से इसमें एक सौंधा सा फ्लेवर आ जाए और इसका पानी भी जल जाए अच्छे से। तो खाने में इस तरह से rajma बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए फटाफट से rajma हमारा अच्छे से भुन चुका है और निकाल लेंगे। और सेम कढ़ाई में मैंने ऐड कर दिया सरसों का तेल और इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून ज़ीरा और एक तेज़पत्ता ऐड कर देंगे, दालचीनी की लकड़ी ऐड कर देंगे और दो लौंग ऐड कर देंगे। उसके बाद हल्का सा चटकने देंगे, फिर हम ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ की प्याज मैंने ले लिया था, इसे फाइन चॉप कर लिया। आप चाहे हाथों की मदद से इसे फाइन चॉप कर लिया या फिर आप इस तरह से चॉपर में चॉप कर सकते हैं। अच्छे से इन्हें फाइन चॉप कर लेना है और ऐड कर दिया प्याज को। और प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन कर लेना है, गोल्डन हो जाता तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो प्याज के साथ में मैंने ऐड कर दिया एक बड़े साइज़ का आलू, इस तरह से मैंने बड़े टुकड़ों में इसे कट कर लिया। प्याज के साथ में ये भी अच्छे से गोल्डन हो जाने तक फ्राई हो जाएगा। ऑप्शनल आलू, मेरे बच्चों को आलू बहुत पसंद है इसलिए मैंने आलू ऐड कर दिया। और आलू में थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर देंगे ताकि आलू के अंदर अच्छे से नमक पहुंच जाए। और ये देखिए प्याज के साथ साथ आलू भी अच्छे से फ्राई हो रहा है। तो ये देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन हो चुकी है। अब इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और बस कुछ सेकंड के लिए हमें अच्छे से इन्हें भून लेना है, इसका कच्चापन निकाल लेना है। और अब इसमें ऐड कर देंगे दो से तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। इस तरह से मैंने मिक्सी में इसे ग्राइंड कर लिया, इसका पेस्ट जैसा बना लिया। आप चाहे तो इसे फाइन चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। तो rajma में प्याज और टमाटर की क्वांटिटी अच्छी खासी होती है, तो आप अपनी मर्ज़ी से इसमें ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। जार में थोड़ा सा पानी ऐड करके धुल के इसे हम ऐड कर देंगे। और अब इसमें ऐड कर देंगे कुछ सूखे मसाले। तो सबसे पहले ऐड कर देंगे एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और इसमें ऐड कर देंगे लाल मिर्चों का पाउडर। तो आप अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा, जिस हिसाब से आप तीखा खाते हो। थोड़ा सा ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर।
और आधा छोटा चम्मच ऐड कर देंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर। अच्छे से सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है और अच्छे से भून लेना है सारी चीज़ों को। और सबसे लास्ट में ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून गरम मसाला। तो rajma में बहुत ज़्यादा मसाले अच्छे नहीं लगते, इससे टेस्ट इसका ख़राब हो जाता है। तो ढक्कन लगा के हमें अच्छे से मसालों को भून लेना है, बिल्कुल ऑयल सेपरेट हो जाए तब तक हमें इसे भून लेना है। तो ये देखिए तो ये देखिए मीडियम फ्लेम पे मैंने अच्छे से मसालों को भून लिया, ऑयल भी अच्छे से सेपरेट हो चुके हैं। सबसे लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी, से बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। थोड़ा सा इसे हम अच्छे से इसे भून लेंगे और एक छोटा चम्मच इसमें ऐड किया चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं और भून लेंगे अच्छे से सारी चीज़ों को। rajma ऐड करने के बाद भी हमें दो मिनट के लिए मसालों के साथ में rajma को अच्छे से भूनना है ताकि rajma के अंदर भी अच्छे से मसालों का फ्लेवर पहुँच जाए। तो ये देखिए ढक देंगे दो मिनट के बाद। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो जितना भी आपको ग्रेवी चाहिए, पतली या गाढ़ी, आप उस हिसाब से पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो पानी ऐड करने के बाद बस दो से तीन मिनट के लिए हम पकाएँगे मीडियम फ्लेम पे और फटाफट से ये देखिए हमारा rajma बन के तैयार हो गया, बहुत ही मज़ेदार। और ऊपर से ऐड कर दिया थोड़ी सी धनिया के पत्ते। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से लाजवाब, बहुत ही कम मसालों वाला ये आलू rajma की recipe. तो इस तरह से चावल के साथ में तो rajma का टेस्ट ही दुगना हो जाता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से rajma chawal.